Home theatres under 5000 in 2021। तो यार अगर आपको होम थिएटर चाहिए इन 2021 में, अगर आप सर्च आउट कर रहे हो, ये वीडियो आपके लिए। आज मैं आपको टॉप 5 बताऊंगा। तो बात करते हैं नंबर 5 की। नंबर 5 की बात करते हैं। नंबर 5 की बात करने से पहले भी मैं आपको कह देना चाहता हूँ, मैं जितने भी आज आपको होम थिएटर्स बताऊंगा वो टीवीज़ के लिए, गेमिंग के लिए, अगर आपने सिनेमैटिक साउंड सुनना चाहे, अगर आप हैवी बेस सुनने के शौकीन हो, आप सभी के लिए परफेक्ट डील होने वाले हैं। तो बात करते हैं नंबर 5 की। नंबर 5 की बात करूँ, नंबर 5 पर यार मैंने रखे है फिलिप्स की ओर से होम थिएटर। जो मॉडल नंबर है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगा। अगर आपने चेकआउट करने हैं तो आप चेकआउट कर सकते हो। तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ, सबसे पहले इसके प्राइस रेंज की बात करते हैं तो आपको 4990 रुपीज़ के बजट रेंज में ये अमेज़न पे अवेलेबल आपको देखने को मिल जाते हैं। तो भाई अगर आपने फिलिप्स की ओर जाना है आप जा सकते हो। आपको 4.5 रेटिंग मिल जाती है, पॉजिटिव कमेंट देखने को मिलेंगे। प्लस फिलिप्स एक ट्रस्टेड ब्रांड है, टॉप ब्रांड में से आता है। एंड इनके जो म्यूजिक सिस्टम होता है वो सच में उनकी क्वालिटी, बिल्ड क्वालिटी के साथ साथ वोकल क्वालिटी या साउंड क्वालिटी आपको ऊपर देखने को मिल जाती है। प्लस मैं आपको बता देना चाहता हूँ, ये होम थिएटर आपको 5.1 चैनल के साथ देखने को मिलता है। प्लस आपको 45 वाट की आउटपुट पावर देखने को मिलेगी। आपको USB port भी मिल जाएगा, SD port भी आपको देखने को मिल जाता है। प्लस आपको बिल्ड इन FM वगैरह भी साथ में देखने को मिल जाता है। आपको 1 साल की वारंटी मिल जाएगी। Rich and clear sound quality आपको सुनने को मिलेगी। कनेक्टिविटी की बात करूँ, आप MP3 के साथ इसको, प्लेयर के साथ इसको अटैच कर सकते हो, मोबाइल फ़ोन के साथ अटैच कर सकते हो, PC laptop के साथ अटैच कर सकते हो। अगर आपने TV के लिए लेना है होम थिएटर तो आप उसके साथ भी इनको अटैच कर सकते हो। इसके साथ आपको रिमोट कंट्रोल मिल जाता है। अगर मैं इसके वेट की बात करूं, आपको 6 kg wait देखने को मिलेगा फिलिप्स होम थिएटर का। एंड अगर इसके मैं कलर की बात करूं, आपको ब्लैक कलर में देखने को मिल जाता है ये होम थिएटर। तो भाई अगर आपने जाना है फिलिप्स होम थिएटर्स की ओर तो आप जा सकते हो। बाइंग लिंक इसका मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। एंड अगर आपका बजट लाइक 5000 से कम है तो आप इस बजट रेंज में फिलिप्स की ओर जा सकते हो। तो 4.5 रेटिंग मिल जाती है, पॉजिटिव कमेंट देखने को मिलेंगे। बहुत लोगों ने परचेज किया, बहुत लोगों ने इन होम थिएटर को पसंद किया। तो भाई अगर आपने भी जाना है आप जा सकते हो, लेकिन जो मैं आगे बताऊंगा वो इससे भी अपर होने वाले हैं। तो आगे बात करते हैं नंबर 4 की। नंबर 4 की बात करूँ, नंबर 4 पे यार मैंने रखा है इन्फिनिटी हार्ड रॉक 210 को। तो अगर मैं इन होम थिएटर्स की बात करूँ, सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ, इन्फिनिटी जो है वो JBL का ही सब ब्रांड है। तो JBL brand की एक खासियत है कि इनकी जो बूफर की क्वालिटी होती है या इनकी जो वोकल क्वालिटी है वो फटती नहीं है, ठीक है। अगर आपने हेडफोन्स देखे हैं, ईयरबड्स देखे हैं, अगर आपने मतलब यूज़ किए हैं तो आपको पता होना चाहिए इनकी बिल्ड क्वालिटी बहुत ही ज़्यादा अपर होती है। प्लस भी अगर आप डीप बेस सुनने के शौकीन हो, आपके लिए ये होम थिएटर परफेक्ट डील होने वाले हैं। आपको 100 वाट्स की पीक आउटपुट पावर देखने को मिल जाती है, वुडन कैबिनेट सब वूफर देखने को मिलेगा। प्लस आपको 2.1 चैनल के साथ देखने को मिलते हैं, 3 मोड्स देखने को मिल जाते हैं। लाइक अगर आप मूवीज़ देखते हो तो आप मूवीज़ पर सेट कर सकते हो, अगर आप सॉन्ग सुन रहे हो तो आप सॉन्ग पर सेट कर सकते हो। प्लस भाई अगर आप गेमिंग करते हो, आप गेमिंग पर सेट कर सकते हो। तो उसके अकॉर्डिंग ये अपनी वोकल क्वालिटी या साउंड क्वालिटी एडजस्ट कर लेता है, जो कि इन होम थिएटर की एक प्लस पॉइंट आ जाता है। प्लस मैं आपको बता देना चाहता हूँ, आपको 1 साल की वारंटी भी देखने को मिल जाती है। कनेक्टिविटी की बात करूँ, आपको वायरलेस कनेक्टिविटी मिल जाएगी, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी मिल जाएगी, USB connectivity भी मिल जाती है। प्लस इसमें आपको ऑक्स कनेक्टिविटी भी देखने को मिल जाती है। आपको इसके साथ एआर रिमोट देखने को मिल जाता है, जिसमें आपको 3 मोड्स मिल जाएंगे, जो कि मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ। अगर आपने मूवीज़ देखनी है, सॉन्ग सुनने है, अगर आपने गेमिंग करनी है, ठीक है। आपको वुडन कैबिनेट सब वूफर देखने को मिलेगा। अगर मैं इसके वेट की बात करूँ, आपको 705 ग्राम सिर्फ इसका वेट देखने को मिल जाता है। तो भाई अगर आपने जाना इन्फिनिटी हार्ड रॉक 210 की ओर, तो भाई आप जा सकते हो। इनकी साउंड क्वालिटी एंड इनका डिज़ाइन लुक वगैरह भी बहुत ही ज़्यादा ऊपर है। ब्लैक कलर में आपको देखने को मिलेंगे। बाइंग लिंक इसका भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगा। 4.6 रेटिंग मिल जाती है, पॉजिटिव कमेंट देखने को मिलेंगे। एंड इस पर वीडियोस वगैरह भी बहुत लोगों ने किया, because इनकी जो साउंड क्वालिटी है, वोकल क्वालिटी है, अगर आप डीप बेस सुनने के शौकीन हो, आपके लिए परफेक्ट डील होने वाला है। प्लस भी अगर आप मूवीज़ वगैरह देखते हो ज़्यादा या गेमिंग वगैरह करते हो ज़्यादा, आपके लिए तो परफेक्ट डील होने वाली है। प्लस भी अगर आप अनप्लग्ड सॉन्ग ज़्यादा सुनते हो, आपका भी एक्सपीरियंस ज़्यादा सही होने वाला है। तो एक बार चेकआउट जरूर करना अगर आपका बजट 5000 है। आगे बात करते हैं नंबर 3 की। नंबर 3 की बात करूँ, नंबर 3 पर यार मैंने रखे हैं आई बेल की ओर से होम थिएटर। मैं बात कर रहा हूँ आई बेल 2050 DLX की। अगर मैं इन होम थिएटर्स की बात करूँ तो सबसे पहले यार ये आपको 5000 के प्राइस रेंज में नहीं देखने को मिलते, थोड़ा सा प्राइस इसका अपर जा सकता है। इस चीज़ को आप ध्यान में रखना। अगर आप थोड़ा सा एक्स्ट्रा पे कर सकते हो, आपके लिए ये परफेक्ट डील होने वाले हैं। प्लस मैं आपको बता देना चाहता हूँ, ये होम थिएटर आपको मेड इन इंडिया देखने को मिल जाते हैं। आपको 1 साल की वारंटी देखने को मिल जाती है, प्लस आपको 6 मंथ की एडिशनल वारंटी देखने को मिल जाती है, जो कि एक प्लस पॉइंट आ जाता है। आपको 5.1 चैनल के साथ देखने को मिलेंगे। प्लस आपको 140 वाट की RMS output power देखने को मिल जाते हैं। प्लस इसमें आपको माइक सॉकेट भी देखने को मिल जाता है। तो भी अगर आप सिंगिंग करने के शौकीन हो या अगर आपने अपने होम थिएटर में माइक भी अटैच करना है, तो अब आपके लिए ये जो होम थिएटर है परफेक्ट डील हो सकता है। कनेक्टिविटी की बात करूँ, आपको SD connectivity भी मिल जाती है, USB connectivity भी मिल जाती है, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी भी देखने को मिल जाती है। प्लस आपको FM radio built in देखने को मिल जाता है। प्लस मैं आपको बता देना चाहता हूँ, इसके साथ आपको फुली फंक्शनल रिमोट भी देखने को मिल जाता है। तो यार मेन स्पेसिफिकेशन मैंने आपको बता दिया आई बेल होम थिएटर के। अगर आपने इनकी ओर जाना है आप जा सकते हो। आपको like made in India home theatre देखने को मिल जाता है, 1 साल की आपको वारंटी मिल जाती है, प्लस आपको 6 मंथ की एडिशनल वारंटी साथ में देखने को मिल जाती है। प्लस इसका प्राइस भी थोड़ा सा ज़्यादा है, ठीक है। अगर आप 5000 से एक्स्ट्रा थोड़ा सा पे कर सकते हो, आपके लिए परफेक्ट डील होने वाला है। लेकिन जो मैं आगे बताने वाला हूँ, मैं आपको सजेस्ट वही करने वाला हूँ, तो ज़्यादा समय खराब नहीं करते, नंबर 2 की बात कर लेते हैं। नंबर 2 की बात करूँ, नंबर 2 पे यार मैंने रखे हैं जेब्रॉनिक्स की ओर से लाइक होम थिएटर। सबसे पहले इसका डिज़ाइन, इसकी लुक एंड इसकी जो LED lighting आपको मिल जाती है वो इसके लाइक होम थिएटर को, अगर आपको एक स्टाइलिश होम थिएटर चाहिए आपके लिए परफेक्ट डील होने वाली है, सीधी सी बात है। प्लस इसकी जो साउंड क्वालिटी है वो भी आपको ऊपर मिल जाती है। जेब्रॉनिक्स भी एक ट्रस्टेड ब्रांड है, टॉप ब्रांड में से आता है।
बात करते हैं मेन स्पेसिफिकेशन की, तो सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ इसको अमेज़न टैग देखने को मिल जाता है, पॉजिटिव कमेंट मिल जाते हैं। प्राइस की बात करूँ आपको 4499 के प्राइस रेंज में ये Home theatre देखने को मिल जाते हैं। इसकी लुक वगैरह मैंने आपको पहले बता दी, आपको ऊपर मिल जाती है, फुली फंक्शन रिमोट साथ में मिल जाएगा, 4.1 चैनल के साथ देखने को मिल जाते हैं, LED display देखने को मिल जाती है, प्लस आपको 105 वाट की आउटपुट पावर देखने को मिलेगी। प्लस कनेक्टिविटी की बात करूँ आपको USB connectivity मिल जाती है, SD connectivity मिल जाती है, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी मिल जाती है, प्लस आपको ऑक्स कनेक्टिविटी देखने को मिल जाती है। प्लस मैं आपको बता देना चाहता हूँ इसमें आपको बिल्ट इन FM भी मिल जाता है, पावरफुल बेस सुनने के शौकीन हो या फिर अगर आपको क्लियर साउंड सुनने के शौकीन हो, आप सभी के लिए ये जो Home theatre है परफेक्ट डील होने वाली है। आपको ग्लॉसी फिनिश में देखने को मिलेंगे, स्टाइलिश डिजाइन है, ईजी कंट्रोल्स आपको मिल जाते हैं, प्लस आपको 8.5 kg इसका वेट देखने को मिलेगा। तो यार मेन स्पेसिफिकेशन मैंने आपको बता दिए ज़ेब्रॉनिक्स Home theatre के। अगर आपने इन होम थिएटर्स की ओर जाना है आप जा सकते हो। लाइक इनकी बिल्ड क्वालिटी के साथ साथ आपको स्टाइलिश डिज़ाइन मिल जाता है, साउंड क्वालिटी भी आपको अपर मिल जाती है। अगर आप पावरफुल बेस सुनने के शौकीन हो आपके लिए गुड डील होने वाली है। तो भाई मैं आपको रिकमेंड भी करना चाहता हूँ, अगर आपका बजट 5000 से कम है आपके लिए परफेक्ट डील होने वाली है ज़ेब्रॉनिक्स Home theatre. अभी आगे बात करते हैं नंबर 1 की। नंबर 1 की बात करूँ, नंबर 1 पर यार मैंने रखी है ट्रॉनिक्स किंग सीरीज 5.1 को। तो सबसे पहले भाई अगर आपका बजट 5000 से भी कम है, अगर आपका बजट 3000 से भी कम है, या अगर आपका बजट 2500 है, इसी प्राइस रेंज में आपको ये Home theatre देखने को मिल जाते हैं। मैंने इसको लाइक इस बजट रेंज में इसीलिए नंबर 1 पर रखा because लोगों ने बहुत पसंद किए, बहुत लोगों ने परचेज़ किए। इनकी जो साउंड क्वालिटी है गलत बोलने लगा था, इनकी जो साउंड क्वालिटी है आपको ऊपर देखने को मिल जाती है। लाइक पैसा वसूल आपको Home theatre मिल जाता है। अगर आपका बजट कम है या अगर आप ज़्यादा पैसे पे नहीं कर सकते, खर्च नहीं कर सकते, आपके लिए परफेक्ट डील होने वाले है। तो यार अगर आपको गेमिंग के लिए चाहिए, टीवी पे लगाने हैं, लाइक अगर आपने अपनी शॉप वगैरह में या अपने घर वगैरह में गाने सुनने हैं, सिनेमैटिक्स जो है साउंड सुनना चाहते हो, या अगर आपने पावरफुल बेस सुननी है, क्लियर क्वालिटी सुननी है, या अगर आपने अनप्लग्ड सॉन्ग सुनने हैं, आप सभी कैटेगरीज के लिए बेस्ट डील होने वाले हैं। आप जा सकते हो ट्रॉनिका Home theatre की। और अभी बात करते हैं इसके मेन स्पेसिफिकेशन की, तो सबसे पहले यार इनका प्राइस आपको 2500 के प्राइस रेंज में देखने को मिल जाते हैं। आपको 5.1 चैनल के साथ देखने को मिल जाते हैं, प्लस आपको 3500 वाट की पीक आउटपुट पावर देखने को मिल जाती है। कनेक्टिविटी की बात करूँ, आपको USB connectivity मिल जाती है, SD card connectivity मिल जाती है, पेन ड्राइव कनेक्टिविटी देखने को मिल जाती है, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी मिल जाती है, बिल्ट इन FM भी देखने को मिल जाता है। आपको क्रिस्टल क्लियर साउंड सुनने को मिलेगी, रिमोट कंट्रोल साथ में देखने को मिल जाता है, प्लस आपको 4 इंच का मतलब 4 इंच का वूफर देखने को मिल जाता है, 5 सैटेलाइट आपको स्पीकर्स देखने को मिल जाता है। अगर मैं इसके वेट की बात करूं, आपको 4 kg 830 ग्राम सिर्फ इसका वेट देखने को मिल जाता है। तो यार मेन स्पेसिफिकेशन मैंने आपको बता दिए ट्रॉनिका किंग सीरीज 5.1 के। तो भाई अगर आपने इन होम थिएटर्स की ओर जाना, आपके लिए पैसा वसूल होने वाले हैं। सभी के बाइंग लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए हैं। प्लस मैं आपको कह देना चाहता हूँ यार, अगर आपको लाइक इनमें से कोई भी नहीं लेना ना, तो और भी जो बाइंग लिंक है मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगा, जो कि 5000 के बजट रेंज में बेस्ट Home theatre होने वाले हैं 2021 में। तो यार अभी मेरी वीडियो यहीं पर हो जाती है ख़त्म। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी, वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट कर देना, शेयर कर देना, दोस्तों को भेज देना, दोस्तों के भी दोस्तों को भेज देना, उनको भी कह देना कि चैनल को कर दे सब्सक्राइब, वीडियो को कर they like and Instagram पे कर फॉलो, लिंक वगैरह आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में वीडियो के साथ। Thank you.